हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। wave optics के lectures को आगे बढ़ाते हैं बच्चों, और आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो भी लेंस है, mirror है, prism है, इन सब का जो behaviour है लाइट को लेके, जो आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो कि कौन सा mirror लाइट को किस तरीके से बेंड करता है, prism कैसे बेंड करता है, लेंस कैसे बेंड करता है। तो ये जो भी इनका behaviour है, इस behaviour को हम लोग समझेंगे वेव थ्योरी ऑफ लाइट से भी, यानी कि वेव थ्योरी ऑफ लाइट मतलब wavefront बना के उसकी हेल्प से, और साथ में हम huygens principles अप्लाई करेंगे। ठीक, तो शुरू करते हैं बच्चों। सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं mirror से। इसमें आपको याद रखने हैं ह्यूजन के प्रिंसिपल्स, जिसमें कि ये बोला गया था कि हर पॉइंट जो है वो wavefront पे एक लाइट सोर्स की तरह बिहेव करता है जो सेकेंडरी वेवलेट्स छोड़ता है, जो हर डायरेक्शन में ट्रेवल करती हैं with the speed of light. दूसरा ये पॉइंट याद रखना है कि उन वेवलेट्स को tangentially at any instant t जो सरफेस टच करता है उसको बोलते हैं सेकेंडरी wavefront, है ना। इन लॉज के ऊपर इन लॉज इन लॉज के ऊपर मैंने पूरा video बनाया हुआ है, आप जाके वहां देख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं mirror की, और mirror में भी हम लोग सबसे पहले बात करते हैं सपोज concave mirror की। ये हमारे पास एक concave mirror है बच्चों। हम हर एक चीज पे concave mirror, convex mirror, lens, prism, सब पे हम क्या करेंगे, हम इंसिडेंट करेंगे एक plane wavefront और लॉज अप्लाई करके ह्यूजन के देखेंगे कि वो कैसे रिफ्लेक्ट होगा, रिफ्रैक्ट होगा या जो भी होगा, और हमें एग्जैक्ट वही रिजल्ट्स मिलेंगे जो हम ऑलरेडी जानते हैं। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। देखो, ये है हमारा एक concave mirror, और मान लेते हैं कि इस concave mirror पे ऐसे plane wavefronts हमने इंसिडेंट किए, ठीक है। ये अब ये plane wavefront यहाँ पे टकराना शुरू कर दिया है, ठीक। अब आप देखो जो इसके ये वाले पार्ट्स हैं, मान लो इनको हम लोग नाम दे दें ए और बी, जो इसके ये वाले पार्ट्स हैं ये ऑलरेडी mirror से टकरा चुके हैं, ठीक। और ये जो हिस्सा है ये अभी mirror से टकराएगा, यानी कि ये और आगे जाएगा। तो अब जरा ह्यूजन का प्रिंसिपल यहाँ पे अप्लाई करो कि every point on a given wavefront is a source of light, है ना। तीन पॉइंट्स ले लो, तीन पॉइंट्स ले लो, एक दो तीन। इससे जो सेकेंडरी वेवलेट्स निकलेंगी वो तो बच्चों ऐसे जाएंगी इधर, क्योंकि ये तो अब वापस जाएगा ना, ये तो टकरा चुका है इससे, ये ऐसे गई। लेकिन इसकी जो है ये जाएंगी आगे, ठीक है ना, समझ में आई बात। अच्छा, आफ्टर टाइम टी मान लो ये है, ये वेवलेट यहां पर है ए पॉइंट पे, ये वाली है यहां पर बी पॉइंट पे, और ये है यहां पे जो अब जस्ट इससे टकराई है सी पॉइंट पे। हम्म, समझ में आई बात। अच्छा, तो अब इन सबको टेंजेंशियली टच करता हुआ जो मैं सरफेस बनाऊंगा बच्चों, वही सरफेसेस से मुझे पता चलेगा कि आगे के जो वेव फ्रंट्स हैं वो कैसे बनेंगे। तो इन तीनों पॉइंट्स को जरा ज्वाइन करिए, ऐसे ऐसे एग्जैक्ट ऐसे, है ना, आप ध्यान रखना शेप का, ऐसे ऐसे, यानी कि ऐसे बनेंगे, है ना। और अब ये जो, ये मतलब क्या कर रहा है, इस तरह के वेव फ्रंट्स को जो एक पॉइंट तक जा रहे हो हम लोग क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग वेव फ्रंट्स। इसका मतलब है कि इससे एक प्लेन wavefront जब टकराया तो कन्वर्जिंग वेव फ्रंट्स में कन्वर्ट हो गया। इन इस वाले को भी हम थोड़ा ठीक से अगर बना के दिखाएं आपको तो बात समझ में आएगी। ऐसे यहां से ऐसे जाके ऐसे, है ना, यहां पर ये यहां पे टकराया, तीनों पॉइंट्स को हमने ज्वाइन कर दिया। और आपको बताया था लाइट रे के बारे में। लाइट रे क्या होती है, एक स्ट्रेट एरो लाइट की डायरेक्शन में जो वेव फ्रंट्स के परपेंडिकुलर होता है। तो अगर मैं यहाँ पे लाइट रेज ड्रॉ करूं इन सब के परपेंडिकुलर, तो वो रेज ऐसे आएंगी बच्चों, है ना, यानी कि ये एक पॉइंट की तरफ कन्वर्ज कर रहा है जाके, तो ये कन्वर्जिंग वेव फ्रंट्स बन जाएंगे। समझ में आई बात। दूसरा हम लोग बात करेंगे convex mirror की। ये हमारे पास एक convex mirror है। इस convex mirror पे हमने क्या किया, plane wavefront लाकर इंसिडेंट किया, बिल्कुल ऐसे ही ये प्लेन वेव फ्रंट्स आए, दूसरा, और ये है मान लो तीसरा, ठीक। यहां पे ले लो तीन पॉइंट्स, पहला पॉइंट ये, दूसरा ये, तीसरा ये। ये टकरा चुका है ऑलरेडी, तो इसकी जो वेवलेट्स है वो पीछे जाएंगी, ये अभी आगे जाएगा, ये भी अभी आगे जाएगा, है ना। और मान लो यहां से टी टाइम बाद ये यहां टकराया, तो टी टाइम पे यहां पे यहां पे, और मान लो ये टी टाइम में यहां तक पहुंच चुका है, यहां पे पॉइंट्स ले लो। अब अगर आप उनको ज्वाइन करोगे तो कैसी शेप आएगी बताओ? अगर आप उनको ज्वाइन करोगे तो ऐसी शेप आएगी, ऐसी शेप आएगी। तो आगे आप बढ़ाओ, ऐसा wavefront, ऐसा wavefront, ऐसा wavefront, ऐसा, ऐसा। अगर आप इन सबको perpendicular tangents draw, sorry rays draw करो परपेंडिकुलर, देखो इधर तो नहीं बन रहा परपेंडिकुलर, ऐसे बनेगी ना रे परपेंडिकुलर। अगर मैं बनाऊंगा तो ये एंगल क्या आएगा, 90 डिग्री। इधर ऐसे बनेगी परपेंडिकुलर, इधर ऐसे बनेगी परपेंडिकुलर, तब ये एंगल जाके 90 डिग्री आएगा। इसका मतलब क्या है कि ये डाइवर्जिंग wavefront बन रहा है, है ना। जैसे ये क्या बन रहा था, कन्वर्जिंग wavefront बना रहा था, ये क्या कर रहा है, डाइवर्जिंग वेव फ्रंट्स बना रहा है। तो हम बोलते भी तो हैं इसको कन्वर्जिंग mirror बोलते हैं, इसको डाइवर्जिंग mirror बोलते हैं। तो वही बिहेवियर हमको वेव फ्रंट्स के बेसिस पर भी समझ में आना चाहिए। इनमें से कोई भी डायग्राम आपसे पूछा जा सकता है। दूसरा हम लोग बात करेंगे लेंस की। लेंस में हम लोग सबसे पहले बात करते हैं सपोज convex lens की। ये रहा हमारा convex lens. इस convex lens पे प्लेन वेव फ्रंट्स आते हैं ऐसे, ऐसे और ए ऐसे, ये यहां पे। अब इस लेंस से टकराते हैं, ठीक है। तो यहां पे मान लो तीन पॉइंट्स, एक पॉइंट ये, एक ये, एक ये। यहां से आगे वेव वेवलेट्स गई, ये रही वेवलेट्स, ठीक है। और ये वेवलेट्स ने सारा का सारा अपना डिस्टेंस किसमें ट्रेवल किया, लेंस में। और लेंस में लाइट की स्पीड होगी कम, क्योंकि लेंस ग्लास का बना हुआ है, है ना। तो अगर मैं इस पॉइंट की बात करूं, ये ऐसे गया, थोड़ा सा डिस्टेंस इसने लेंस में ट्रेवल किया, बट मैक्सिमम डिस्टेंस कहाँ ट्रेवल किया, एयर में। इसकी भी बात करें तो मैक्सिमम डिस्टेंस कहाँ ट्रेवल किया, एयर में। तो क्या होगा टी टाइम में, जब तक ये यहां पहुंचा है सपोज, ये तो आगे निकल गया होगा, क्योंकि एयर में लाइट की स्पीड ज्यादा होती है। अब अगर मैं इनके सरफेसेस को टच करता हुआ एक सरफेस ड्रॉ करता हूं तो वो ऐसा बनेगा कि नहीं बनेगा, है ना। और आगे के भी सारे ऐसे होंगे, ऐसे ऐसे ऐसे, है ना। और इनके परपेंडिकुलर अगर लाइट रेज ड्रॉ करें तो साफ पता लग रहा है कि इस केस में लाइट क्या हो रही है, कन्वर्ज हो रही है। ठीक, क्लियर। तो ये वाला हमारा क्या हो गया, ये वाला हमारा बनाएगा कन्वर्जिंग wavefront. और हम convex mirror को बोलते भी तो हैं कन्वर्जिंग, convex lens को सॉरी बोलते भी तो हैं कन्वर्जिंग लेंस। अब बात करते हैं concave lens की। concave lens, concave lens बनाएं, ये रहा concave lens.
ये रहा concave lens, ठीक है। concave lens पे भी ये आ रहे हैं प्लेन वेव फ्रंट्स चलते हुए, गाना गाते हुए, ला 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 ला, रास्ते में आ गया लेंस, ठीक है। एकदम सिमेट्रिक सा बनाओ, ये ऊपर यहाँ तक है तो नीचे वाले को भी यहाँ तक लाओ ऐसे, ये, ठीक है, ये। अच्छा, अब इस वाले लेंस में ये वाला जो पॉइंट है, इसकी जो वेवलेट्स हैं वो तो अपना सारा डिस्टेंस लेंस में कवर करेंगी, इसकी वेवलेट्स ज़्यादा डिस्टेंस एयर में, फिर थोड़ा सा लेंस में, फिर एयर में, तो ये आगे निकल जाएंगी, है ना। इसकी भी सारी लेंस में ही ट्रैवल करेंगी तो ये भी पीछे रह जाएंगी। तो अगर मैं एक पॉइंट ले लूँ यहाँ पे, एक पॉइंट मैं ले लूँ यहाँ पे, एक ले लूँ यहाँ पे और एक ले लूँ यहाँ पे, तो इसके जो wavefront बनेगा सेकेंडरी वो बनेगा इस शेप का, और आगे के भी फिर ऐसे ही बनेंगे। अब इनके अगर परपेंडिकुलर रेज ड्रॉ करेंगे तो वो आएंगी डाइवर्ज होती हुई, दिखाता हूँ, डाइवर्ज होती हुई यानी कि ऐसे, है ना, ऐसे ऐसे। तो ये वाले क्या बने हमारे, ये बने डाइवर्जिंग वेव फ्रंट्स। तो हमारा डाइवर्जिंग wavefront बनेगा concave lens से, और हम उसको डाइवर्जिंग लेंस ही तो बोलते हैं बच्चों, है ना। ओके, नेक्स्ट, अब बात करते हैं prism की। prism में तो कॉनकेव कॉन्वेक्स कुछ होता नहीं है। एक prism हमने बनाया, ठीक, मान लो इससे लाइट हम लोग कैसे दिखाते थे, इससे लाइट ऐसे आती हुई दिखाते थे ना, फिर ऐसे जाती थी, फिर ऐसे जाती थी। उस बिहेवियर को हमने एक्सप्लेन करना है। तो मान लो यहाँ से इस पे प्लेन वेव फ्रंट्स हमने इंसिडेंट किए, इधर से ऐसे प्लेन वेव फ्रंट्स। अब आप इसको देखो, ये वाला हिस्सा जो है, ये पॉइंट जो है और ये पॉइंट लो, इस इसके सेकेंडरी वेवलेट्स बनाओगे तो वो तो सारा का सारा अपना डिस्टेंस किस में ट्रेवल करेंगे, prism में। इसके बनाओगे तो ये सारा का सारा डिस्टेंस कितने किस में ट्रेवल करेंगे, एयर में। यहाँ का थोड़ा सा पार्ट लेंस में रहेगा बट मैक्सिमम पार्ट एयर में रहेगा, तो ये आगे निकल जाएंगे, है ना। तो यहाँ पे अगर मैं एक वेवलेट पे पॉइंट लेता हूँ और इधर लेता हूँ, उनको टेंजेंशियली ज्वाइन करने पर जो मिलेंगे हमको हमको वेव फ्रंट्स वो ऐसे मिलेंगे, है ना। ये पॉइंट यहाँ पे सपोज हमने ज्वाइन कर दिया तो अगले वाला ऐसे होगा, अगले वाला ऐसे होगा। तो अगर हम इस पे रेज ड्रॉ करें परपेंडिकुलर तो ऐसे, और इस पे ड्रॉ करेंगे तो ऐसे, तभी तो परपेंडिकुलर बनेगा।
तो इसमें से जो लाइट जो ऐसे आएगी वो ऐसे बाहर चली जाएगी, ठीक है। इन पे ड्रॉ करोगे, इन पे ऐसे ऐसे यहाँ पे स्ट्रेट लाइंस आएंगी, उन पे ड्रॉ करोगे तो ऐसा तुमको मिलेगा। यहाँ के एग्जैक्ट अगर हम लोग बनाएं तो ऐसे आके यहाँ से ऐसे बेंड होके इनके परपेंडिकुलर ये लाइंस बन गई, इधर से बाहर निकल जाएगी। समझ में आई बात? तो देखो वेव फ्रंट्स और इन huygens principles का कितना यूज़ है, कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें हमको समझ में आ रही हैं इससे। यहाँ पर हमने सिर्फ huygens principles यूज़ करके हमने वो रिजल्ट्स निकाल लिए जो हमें ऑलरेडी पता थे लेंस, लेंस, लेंस नहीं, लेंस, mirror और prism के बिहेवियर के बारे में। तो कोई भी और चीज़ हो जिसका हमको ऑलरेडी बिहेवियर ना पता हो तो उस पर एक्सपेरिमेंट किए बिना, कि उस पर प्रॉपर लाइट incident किए बिना भी हम पहले इन लॉज की हेल्प से बिहेवियर प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि जब लाइट उसमें से पास होगी या उससे रिफ्लेक्ट होगी तो कैसे होगी। समझ में आई बात? तो ये डायग्राम्स आप प्रिपेयर कर लेना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपसे मिलूंगा इसके नेक्स्ट video lecture में अगले टॉपिक के साथ। इंटरफेरेंस हम लोग शुरू करने वाले हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तब तक के लिए ऑल the best.